रिष्टे अंकुरित होते हैं प्रेम से, जिन्दा राते हैं समवाद से, महसूस होते हैं समवेदनाओं से, और जिये जाते हैं दिल से, अजीब तमासा है मिट्टी के बने लोगों का, बेवफाई करो तो रोते हैं और वभा करो तो रुलाते हैं। कुछ रिष्टे किराय के मकान जैसे होते हैं, कितना भी सजालो कभी अपने नहीं होते, दोबारा गर्म की हुई चाय और समझावता किया हुआ रिष्टा दोनों में पहले जैसी मिठास नहीं आती, एहसास बदल जाते हैं, बस और कुछ नहीं, वरना मुहबबत और नफरत ए अपनों को पाया हमने, किसी को नजरों में ना बसाओ, क्योंकि नजरों में सिर्फ सपने बसते हैं, बसाना ही है तो दिल में बसाओ, क्योंकि दिल में सिर्फ अपने बसते हैं, जब आपको किसी के साथ उम्र भर रिष्टा निभाना हो, तो अपने दिल में एक कब्रिस्ता बना लो जहां आप उसकी गलतियों को दपना सको एक बात हमेशा याद रखो इसी के सामने गिर गिराने से नो तो इज्जत मिलती है और नो ही मुहबत अगर इतनी ही नफरत है मुझसे तो आज ही ऐसी दुआ करो कि तुम्हारी दुआ भी पूरी हो जाए और मेरी जिंदगी कैसे करूँ मैं साबित कि तुम याद बहुत आते हो एसास तुम समझते नहीं और अदायल हमें आती नहीं अफिसोस होता है उस पल जब अपनी पसंद कोई और चुरा लेता है ख्वाब हम देखते हैं और हकीकत कोई और मना लेता है साथ छोडने वालों को तो बस एक बहाना चाहिए वरना निवाने वाले तो मौत के दर्वाजे तक साथ नहीं छोडते कभी भी दूसरों के बाते सुनकर अपने रिष्टे को खत्म मत करिए रिष्टे अपने होते हैं दूसरों के नहीं लड़िये रूठिये पर बाते बंद नो कीजिए बातों से अक्सर उलजने सुलज जाती है गुम होते हैं सब बंद होती है जुवान संबंद की दोर ऐसे में और उलज जाती है वक्त तो रेत है हिसलता ही जाएगा जीवन एक काड़वा है चलता ही जाएगा मिलेंगे कुछ खास इस रिष्टे के दर्मिया थाम लेना उन्हें वरना कोई लोट के न आएगा सीशा और रिष्टा दोनों ही बड़े नाजुक होते हैं दोनों में सिर्फ एक ही फर्क है सीशा गलती से तूट जाता है और रिष्टा गलत फामी से संका का कोई इलाज नहीं चरित्र का कोई प्रमान नहीं मौन से अच्छा कोई साधन नहीं और सब्द से तीका कोई बान नहीं, दर्द उस खंजर से नहीं हुआ जो मेरी पीठ में लगा, दर्द तब हुआ जब मैंने खंजर वाले हातों को देखा, लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस हाल में हो, सब को बस यही चाहिए कि आप उनकी प्रॉब्लम को तु में मन, तनाव यानि भविष्य में मन, सांती यानि वर्तमान में मन, धन्यवाद से खोता कुछ भी नहीं, पर मिलता बहुत कुछ है, और सिकायत से मिलता कुछ भी नहीं, पर खोता बहुत कुछ है, यह आंसू भी एक परेसानी है, भुशी और गम दोनों की निसानी है, वाले के लिए सिर्फ पानी है रिष्टा जब आशू पोचने के वजाए आशू देने वाला हो जाए तो समझ लेना कि उस रिष्टे ने अपनी उम्र पूरी कर ली है यह इंसानी फित्रत है बुडाई की तरफ इंसान दौर कर चला जाता है जबकि अच्छाई की तरफ उसे घसीट कर लाना पड़ता है एक छोटी सी चीटी आपके पैरों को काट सकती है परन्तु आप उसके पैरों को नहीं काट सकते इसलिए जीवन में किसी को छोटा ना समझें कमजोर लोग बदला लेते हैं मजबूत लोग माप कर देते हैं और अक्लमंद लोग नजर अंदाज कर देते हैं उड़े की चाहत में इंसान बहुत कुछ खोता है भूल जाता है कि आदा चांद भी खूबसूरत होता है उम्र से सम्मान जरूर मिलता है पर आदर तो केवल ब्यवहार से ही मिलेगा किसी को कभी दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुनी हो कि जब आप उठे तो कोई बैठा नो रह सके खुदा के फैसले पर कभी सक मत करना अगर सजा मिल रही है तो गुनाह भी हुआ होगा दुनिया की सबसे सस्ती चीज सलाह एक मांगो हजारों मिलती है और दुनिया की सबसे मांगी चीज सयोग हजारों से मांगो तब जाकर एक से मिलती है सुन्दरता की कमी अच्छा स्वभाथ पूरा कर सकता है लेकिन स्वभाव की कमि को उस्वभाथ से पूरा नहीं किया जा सकता कोई हमारा विश्वास तोड़े तो उसका भी धन्यवाद करें वो हमें सिखाते हैं कि विश्वास बहुत सोच समझ करना चाहिए यदी पड़ी स्थीतियों पर आपकी पकड़ मजबूत है तो जहर उगलने वाले भी आपका कुछ नहीं विगार सकते नफरतों के बाजार में जीने का अलग ही मज़ा है लोग रुलाना नहीं चोड़ते और हम उसकुराना नहीं चोड़ते स्रद्धा ग्यान देती है नम्रता मान देती है और योग्यता अस्थान देती है और ये तीनों मिल जाए तो व्यक्ति को हर जगा सम्मान देती है